इकाई चार, पास पड़ोस में होने वाले परिवर्तन। पहला है निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्प छांटिए। का निम्नलिखित में कौन सा परिवर्तन नियमित परिवर्तन है? नियमित मतलब जो डेली हो या एक निश्चित समय पे हो, ठीक है, निश्चित समय पे होने वाले परिवर्तन नियमित परिवर्तन कहलाते हैं और ये रिपीटेडली होते हैं। तो इनमें से कौन सा है? वर्षा का होना, क्या रोज वर्षा होती है? नहीं। तूफान का आना? नहीं। भूकंप का आना? नहीं। सही आंसर क्या हो जाएगा? दिन और रात का होना, क्योंकि दिन और रात आपके प्रत्येक दिन रिपीटेडली होते रहते हैं। खा, तीव्र गति से होने वाला परिवर्तन है, यानी जो फटाक से हो जाए। दूध से दही का बनना? नहीं। गुब्बारे का फूटना? यस, गुब्बारे में पिन चुबाइए और गुब्बारा तुरंत फूट जाएगा। लोहे में जंग लगना? नहीं, इसमें टाइम लगता है। पेड़ पर आम का पकना? इसमें भी टाइम लगता है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन टू, गुब्बारे का फूटना। ग, निम्नलिखित में कौन सा रासायनिक परिवर्तन है? यहाँ पे देखिए बच्चों, चारों ऑप्शन में मोमबत्ती का जलना एक रासायनिक परिवर्तन है। घ, निम्नलिखित में से मानवकृत क्रिया है, यानी जो मानव के द्वारा की जाती है, तो दूध से पनीर बनाना हमारा मानवकृत क्रिया है। अंगा, रोटी में फफूंद लगना है, कैसा परिवर्तन है बच्चों? इन सात जो चारों ऑप्शन दिए, प्रतिकूल परिवर्तन है, है ना, हमारे लिए हानिकारक होता है तो इसलिए प्रतिकूल परिवर्तन है। सेकेंड, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। लकड़ी के जलने से राख का बनना डैश परिवर्तन है। अब लकड़ी से जल के राख बन गई तो वो चेंज तो होगी नहीं, और वो नया पदार्थ बन गया तो वो कैसा परिवर्तन है? रासायनिक परिवर्तन। तो हम यहाँ पे भरेंगे रासायनिक परिवर्तन। सोलर कुकर में डैश का प्रयोग होता है। सोलर कुकर में किस चीज का उपयोग होता है बच्चों? सौर ऊर्जा का उपयोग होता है। मनुष्य द्वारा किए गए परिवर्तन डैश परिवर्तन है। मनुष्य द्वारा किए गए परिवर्तन कैसे परिवर्तन होते हैं? कृत्रिम परिवर्तन होते हैं, और जो प्रकृति द्वारा होते हैं वो प्राकृतिक परिवर्तन होते हैं। घा, बर्फ का पिघलना कैसा गति का परिवर्तन है बच्चों? तो बर्फ धीरे धीरे पिघलती है, तो बर्फ का पिघलना मंद गति परिवर्तन है। ज्वालामुखी का फूटना डैश परिवर्तन है, तो ज्वालामुखी का फूटना कैसा परिवर्तन है बच्चों? प्राकृतिक परिवर्तन है। यहाँ पे हम दूसरा भी लिख सकते थे प्रतिकूल परिवर्तन है, क्योंकि ये हमारे लिए हानिकारक होता है। तीसरा प्रश्न है बच्चों, निम्नलिखित में सही कथन पे सही तथा गलत कथन पे गलत का चिन्ह लगाइए। का जीवाश्म ईंधन ऊर्जा के अनवीकरणीय स्रोत हैं। ये बिल्कुल सही है, क्योंकि जीवाश्म ईंधनों को बराबर नया नहीं किया जा सकता। नवीकरणीय वे स्रोत होते हैं जो जल्दी खत्म ना हो। अनवीकरणीय जो इनको बनने में हजारों साल लगे और इनको जल्दी से रिपेयर नहीं किया जा सकता, मतलब रिगेन नहीं किया जा सकता।
ख, साइकिल का पैडल चलाने पर ऊष्मीय ऊर्जा का उपयोग होता है, ये कथन बिल्कुल गलत है। खाना पकाने में ऊष्मीय ऊर्जा का उपयोग होता है, ये सही है। चुंबकीय ऊर्जा द्वारा जल का वाष्पन हो जाता है, ये गलत है बच्चों, सौर ऊर्जा द्वारा जल का वाष्पन होता है। उपयोगी तथा लाभदायक परिवर्तन प्रतिकूल परिवर्तन कहलाते हैं, ये भी बिल्कुल गलत है। नेक्स्ट देखिए फोर्थ क्वेश्चन कह रहा है स्तंभ क तथा स्तंभ ख को सुमेलित कीजिए। जल का वाष्पन, अब देखिए यहाँ पे किसके द्वारा होता है? सौर ऊर्जा के द्वारा, अभी मैंने बताया आपको। कोयले का बनना, ये कैसा परिवर्तन है? जटिल परिवर्तन, क्योंकि इसमें कई सौ साल लगते हैं। चुंबकीय, चुंबक द्वारा लोहे की वस्तु को उठाना, तो इसमें किस ऊर्जा का प्रयोग हो रहा है? चुंबकीय ऊर्जा का। ज्वार भाटा आना, तो ये कैसा परिवर्तन है? प्राकृतिक परिवर्तन। आम का पकना, आम का पकना कैसा परिवर्तन है? अनुकूल परिवर्तन, हमारे लिए फायदा होता है आम पकता है तो। पांचवा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से जो बेमेल है उसे छांट कर लिखिए। देखिए पेट्रोल, डीजल, कोयला, लकड़ी। पेट्रोल, डीजल, कोयला, लकड़ी, इसमें में से हमें छांटना है कि कौन बेमेल है। तो देखिए यहाँ पे लकड़ी बेमेल है क्योंकि पेट्रोल, डीजल और कोयला को बनने में बहुत ज़्यादा समय लगता है। खा, आम का पकना, दूध का फटना, दूध से दही बनना, केले का पकना। तो यहाँ पे देखिए आम का पकना, दूध से दही बनना, केले का पकना, ये हमारे लिए अनुकूल है, जबकि दूध का फटना प्रतिकूल है। ऋतुओं का बदलना, वर्षा का होना, आंधी का आना, बर्फ का पिघलना, इसमें से बच्चों डिफरेंट कौन है? बर्फ का पिघलना, क्योंकि बर्फ को हम भी पिघला सकते हैं, लेकिन बाकी तीनों चीज़ें हमारे हाथ में नहीं हैं। फिर नेक्स्ट है बर्फ का पिघलना, माचिस का जलना, लोहे में जंग लगना, बच्चों का बढ़ना। अब बाकी तीनों जो हैं ये आपके इन परिवर्तनों को होने में समय लगता है, जबकि माचिस के जलने में समय नहीं लगता। ये तीव्र परिवर्तन है, बाकी सब मंद परिवर्तन है। अंगा नियंत्रित परिवर्तन, प्राकृतिक परिवर्तन, सूखा पड़ना, भूकंप का आना। तो देखिए सूखा पड़ना, भूकंप आना और प्राकृतिक परिवर्तन, ये तीनों एक ही हैं। प्राकृतिक परिवर्तन ही सूखा पड़ना और भूकंप का आना होता है, जबकि नियंत्रित परिवर्तन वे होते हैं जिन्हें मनुष्य अपने हिसाब से नियंत्रित कर सके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक शब्द में दीजिए। का कोयला किस प्रकार का ईंधन है? तो कोयला जीवाश्म ईंधन है। खा परिवर्तन का कारण हटाने पर पुनः मूल पदार्थ का प्राप्त होना किस प्रकार का परिवर्तन है? तो ऐसे परिवर्तन को हम कहते हैं प्रत्यावर्तित परिवर्तन। बिजली के पंखे की गति को तेज या धीमा करना किस प्रकार का परिवर्तन है? तो यह नियंत्रित परिवर्तन है।
उपयोगी तथा लाभदायक परिवर्तन किस परिवर्तन के नाम से जाने जाते हैं? इन्हें हम कहते हैं अनुकूल परिवर्तन। निश्चित समय पर लगातार होते रहने वाले परिवर्तन कौन से परिवर्तन होते हैं? इनका नाम होता है बच्चों नियमित परिवर्तन। नेक्स्ट, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। का भौतिक तथा रासायनिक परिवर्तन में अंतर बताइए। बच्चों देखिए यहाँ स्पेस कम है तो हमें कम शब्दों में लिखना है। वैसे भी वर्क बुक इसलिए होती है कि हम कम शब्दों में अपने बातों को सही तरीके से लिख सकें। किताबी भाषा हमें इसमें बिल्कुल भी लिखनी नहीं होती है। भौतिक परिवर्तन, इसमें क्या होता है? पदार्थ का रूप बदलता है पर नया पदार्थ नहीं बनता, जबकि रासायनिक परिवर्तन में नया पदार्थ बनता है। नेक्स्ट, प्राकृतिक तथा कृत्रिम परिवर्तन में विभेद कीजिए। प्राकृतिक परिवर्तन स्वतः होने वाले परिवर्तन, जैसे दिन रात होना या तूफान आना। कृत्रिम परिवर्तन जो मनुष्य द्वारा किए गए परिवर्तन, जैसे दही जमाना, प्लास्टिक बनाना। नेक्स्ट, अनुकूल तथा प्रतिकूल परिवर्तन के दो दो उदाहरण दीजिए। अनुकूल परिवर्तन उपयोगी व लाभदायक होते हैं, जैसे दही जमना या आम का पकना। प्रतिकूल परिवर्तन ये अनुपयोगी व हानिकारक होते हैं, जैसे लोहे में जंग लगना या रोटी में फफूंद का लगना। नेक्स्ट, परिवर्तन में होने वाले आपसी प्रतिक्रिया को एक उदाहरण द्वारा समझाइए। परिवर्तन में दो या अधिक पदार्थ एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, जैसे लोहा व ऑक्सीजन नमी की उपस्थिति में परस्पर क्रिया करके जंग में बदल जाते हैं। अंगा, परिवर्तन के लिए ऊर्जा की आवश्यकता पर प्रकाश डालिए। अनेक परिवर्तन के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। साइकिल का पैडल चलाने पर यांत्रिक ऊर्जा से साइकिल गतिमान हो जाती है। आठवां, मंद तथा तीव्र परिवर्तन को सुमेलित कीजिए। बर्फ का पिघलना मंद परिवर्तन, लोहे पर जंग लगना मंद परिवर्तन, माचिस की तीली का जलना तीव्र परिवर्तन, नाखून का बढ़ना मंद परिवर्तन, नींबू डालने पर दूध का फटना तीव्र परिवर्तन। नौवां प्रश्न है, नाइन्थ क्वेश्चन है, अनुकूल तथा प्रतिकूल परिवर्तन को छांट कर लिखिए। खाना पकना कैसा परिवर्तन है? अनुकूल। आम पका पकना अनुकूल। रोटी में फफूंद का लगना प्रतिकूल। दूध का फटना प्रतिकूल। केले का पकना अनुकूल। दूध से दही का बनना अनुकूल। लोहे में जंग का लगना प्रतिकूल। बच्चों, जो परिवर्तन हमारे लिए फायदेमंद होते हैं उन्हें हम अनुकूल परिवर्तन कहते हैं, और जो हमारे लिए हानिकारक होते हैं उन्हें हम प्रतिकूल परिवर्तन कहते हैं। यहाँ दूध का फटना जो है ये आपका अनुकूल भी हो सकता है, लेकिन जब आप खुद से फाड़िए और पनीर बनाइए, ठीक है। लेकिन अगर दूध अपने आप फटता है यानी खराब होके फटता है तो वो कैसा परिवर्तन होगा? प्रतिकूल परिवर्तन। तो यहाँ पे केवल दूध का फटना लिखा है इसलिए हम उसे प्रतिकूल परिवर्तन लिखेंगे। लेकिन अगर यहाँ लिखा होता नींबू डालने पर दूध का फटना तो हम उसे अनुकूल परिवर्तन में डालते क्योंकि वो हम खुद करते अपने फायदे के लिए। टेंथ क्वेश्चन है, निम्नलिखित संकेतों की सहायता से दी गई वर्ग पहेली को हल कीजिए। यहाँ पे एक वर्ग पहेली दी गई है बच्चों और नीचे कुछ संकेत दिए गए हैं, उसके आधार पे हमें इसे हल करना है। देखिए पहला क्वेश्चन है बाएं से दाएं, नंबर वन, ये कहाँ पे है हम पहले ढूंढ लेंगे। देखिए यहाँ पे है, ठीक है, यहाँ पे पे दिया हुआ है और यह दिया हुआ है। तो तैरने में उपयोग होने वाली ऊर्जा होती है, कौन सी ऊर्जा? पेशीय ऊर्जा, ठीक है। सेकेंड, अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है। तो यहाँ पे देखिए क्या दिया हुआ, ट्रो दिया हुआ था तो हमने बना लिया पेट्रोल और यहाँ पे भर दिया पेट्रोल। एक प्राकृतिक आपदा है, अब ध्यान दीजिए यहाँ पे तू दिया है तो तू से तूफान। शरीर में होने वाली जटिल क्रिया है, यहाँ पे च दिया है तो पाचन। लोहे को आकर्षित करता है, देखिए यहाँ पे आधा म और ब दिया है तो इससे बनेगा चुंबक, तो हमने बना लिया चुंबक। नेक्स्ट है गैस का द्रव में बदलना, गैस का द्रव में बदलना। देखिए पहले नंबर पे दिया है, यहाँ पे आपका सिक्स नंबर जो है ये ऊपर से नीचे है तो ये हो जाएगा आपका, देखिए संग दिया हुआ है ना दिया तो संघनन, ठीक है। नेक्स्ट है द्रव के वाष्प में बदलने की क्रिया, तो द्रव के वाष्प में बदलने की क्रिया को तो हम वाष्पन ही कहते हैं। तो देखिए ये आपका कहाँ पे लिखा हुआ है, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है वाष्प, तो हम इसे बनाएंगे वाष्पन, ठीक है। नेक्स्ट, बिना बुझे चूना तथा पानी को मिलाने पर मुक्त होती है। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ, आधा श, तो हम इसे बना लेंगे ऊष्मा, क्योंकि बिना बुझे चूने में पानी मिलाने पे क्या होता है, ऊष्मा होती है। आपने देखा होगा खूब तेजी से बुलबुले निकलते हैं वहां। कोयले के बनने की प्रक्रिया है, कैसी प्रक्रिया है, अब देखिए यहाँ पे दिया हुआ था जा दिया हुआ है तो हम भर देंगे जटिल। नेक्स्ट है नया पदार्थ न बनाने वाला परिवर्तन है, नया पदार्थ न बनाने वाला परिवर्तन है। देखिए यहाँ पे ती दिया है तो भौतिक, हम इसे बना लेंगे भौतिक।
बच्चों, अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।